Hello Friends, मेरा नाम Rahul और आपका अपने channel Target board exam में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की यह वीडियो उन सभी छात्रों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जो इस बार क्लास टेंथ में गए हैं, अर्थात जो सन 2023 में बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है कि यूपीएमएसपी यूपी बोर्ड एग्जाम नए पैटर्न पर साल में दो बार होंगी। यूपी बोर्ड परीक्षा 30 नंबर के होंगे एमसीक्यू प्रश्न, 10 खास बातें। तो इस बार अब आपका जो परीक्षा का पैटर्न है वो बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। अब इसमें आप लोगों से 30 नंबर का एमसीक्यू प्रश्न भी पूछा जाएगा और इसमें कहा गया है कि 10 खास बातें, तो 10 ऐसे बातें हैं जिन्हें आप लोगों को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर इस वीडियो को जो इस बार क्लास टेंथ में विद्यार्थी गए हैं, अगर वो सब विद्यार्थी देख रहे हैं तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो चलिए आगे न्यूज देखते हैं कि आगे क्या कहा गया है। तो आगे कहा गया है यूपीएमएसपी यूपी बोर्ड एग्जाम की नई शिक्षा नीति के मुताबिक यूपी बोर्ड 10वीं 12वीं की परीक्षा के पैटर्न में कई बड़े बदलाव किए जा रहे हैं। इन नए बदलावों के बाद यूपी बोर्ड प्रश्न पत्र का प्रारूप पूरी तरह बदल जाएगा। पैटर्न बदलने के पीछे मंशा यह है कि बच्चों में रटने की प्रवृत्ति, ठीक है, यहाँ पर आपको कारण बताया गया है कि आखिर क्यों बदला जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर लिखा गया है कि बच्चों में रटने की प्रवृत्ति कम करते हुए उनका ज्ञान बढ़ाया जाए। इसके अलावा यूपी बोर्ड 10वीं 12वीं की परीक्षाएं भी अब साल में दो बार होंगी, ठीक है, साल में दो बार होंगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने माध्यमिक शिक्षा विभाग की कार्य योजना पर मुहर लगा दी है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आदेश पर यूपी बोर्ड की 10वीं की परीक्षा का नया पैटर्न वर्ष सन 2023 से, ठीक है, यहाँ पर लिखा गया कि कब चेंज होगा। तो जो परीक्षा का पैटर्न है 10वीं का सन 2023 से और 12वीं का वर्ष सन 2025 से लागू कर दिया जाएगा, ठीक है। यूपी बोर्ड की 10वीं की परीक्षा का नया पैटर्न वर्ष सन 2023 से और 12वीं का वर्ष सन 2025 से लागू कर दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए आगे दिया गया है कि यहाँ जाने यूपी बोर्ड परीक्षा में हुए 10 बड़े बदलावों के बारे में। पहला जो बदलाव होने जा रहा है वह है कि यूपी बोर्ड परीक्षा के प्रस्तावित नए पैटर्न के तहत 100 अंकों के प्रश्न पत्र में दो तरह के प्रश्न होंगे। इसमें 30 नंबर का बहुविकल्पीय और 70 नंबर का विश्लेषणात्मक पेपर होगा, ठीक है। दूसरा नंबर है कि 100 नंबर के एक पेपर में बहुविकल्पीय परीक्षा के लिए 1 घंटा दिया जाएगा। इसमें 30 प्रश्न बहुविकल्पीय होंगे और इसकी परीक्षा ओ एम आर सीट पर ली जाएगी, ठीक है। कहाँ ली जाएगी? ओ एम आर सीट पर ली जाएगी। तीसरा है कि इसके बाद दूसरा जो पेपर है वर्णनात्मक होगा। इस पेपर में उच्चतर चिंतन कौशल के प्रश्न भी शामिल किए जाएंगे। यह पेपर आपका 70 नंबर का होगा, ठीक है। अगला जो बात बताया गया इसमें कि नए पैटर्न के लिए सन 2022 में कक्षा 9 में पूरी तैयारी की जाएगी और सन 2023 में इसे लागू किया जाएगा, ठीक है। पांचवा है जो बात है कि विज्ञान और गृह विज्ञान विषय की वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्र में 50% प्रश्न जो हैं प्रायोगिक गतिविधियों से संबंधित होंगे, ठीक है। अगला जो कहा गया इसमें कि यूपी बोर्ड परीक्षा के लिए वार्षिक, सेमेस्टर या मॉड्यूल पर विचार कर रहा है, इस पर भी यूपी बोर्ड विचार कर रहा है। अगला है कि यूपी बोर्ड में हाई स्कूल में आंतरिक मूल्यांकन को खत्म किया जाएगा। बहुत बड़ी न्यूज निकल कर आ रही है कि आंतरिक जो मूल्यांकन इस बार होता था, जो हर साल होता था, जो आपको 30 नंबर स्कूल के तरफ से दिया जाता था, उसको अब सरकार जल्द ही खत्म करने वाली है। तो यहाँ पर लिखा गया है कि यूपी बोर्ड में हाई स्कूल में आंतरिक मूल्यांकन को खत्म किया जाएगा ताकि मूल्यांकन की एक पारदर्शी व्यवस्था बन सके। अगला है कि हाई स्कूल परीक्षा सन 2023 से साल में दो बार ली जाएंगी ताकि छात्रों में कोचिंग के प्रति रुझान कम हो और परीक्षा संबंधी तनाव भी खत्म हो जाए। नौ नंबर है कि पहली बार परीक्षा निर्धारित समय पर होगी, दूसरी बार परीक्षा विद्यार्थी इसे परीक्षा फल में सुधार के लिए दे सकेंगे, ठीक है। दो बार आपकी परीक्षा ली जाएगी साल भर में। दसवां हमारा है कक्षा नौ से बारह तक परीक्षा पैटर्न के साथ मूल्यांकन का पैटर्न भी बदला जाएगा। तो ये दस ऐसे बातें हैं जिन्हें आपको पता होना चाहिए और यह सन 2023 से लागू कर दिया जाएगा, ठीक है। तो अब नए पैटर्न पर साल में दो बार होंगी यूपी बोर्ड परीक्षा, तो 30 नंबर की होंगी एमसीक्यू प्रश्न यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और ये 10 बातें मैंने आपको बता दिया कि क्या-क्या चेंजेज होने वाले हैं आपके यूपी बोर्ड एग्जाम में। तो इस न्यूज़ को आप अच्छे से पढ़ लीजिए और अब जान जाइए कि आपका पेपर कैसे होने वाला है। और आपको अब और अधिक मेहनत करना होगा क्योंकि अब पैटर्न बदल रहा है और कहा गया कि मूल्यांकन भी बदलेगा, तो अब किस पे कितना नंबर दिया जाएगा सब कुछ बदलने वाला है। तो अब मन लगाकर पढ़िए और अच्छे नंबर लाइए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, आप लोगों का जो नया बैच है स्टार्ट हो चुका है, तो चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अब जल्द ही आप लोगों की रेगुलर क्लासेस आना स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।